सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं आज क्रोनोमीटर। क्रोनोमीटर क्या है? ये भी एक सिंपल टाइमर की तरह काम करता है। आप स्टॉप वॉच वगैरह बना सकते हैं इससे, ठीक है। ये टेक्स्ट व्यू की ही सब क्लास है। ये टाइमर हेल्प कर, टाइमर ऐड कर देती है आपको कि आप इस तरह से इसमें यानी व्यू नज़र आता है लेकिन उसमें टाइमर चल रहा होता है आपके पास, उसे हम क्रोनोमीटर बोलते हैं। जैसे ये देखें, इसमें तीन बटन्स लगाए हैं मैंने, एक स्टार्ट का बटन है, एक स्टॉप का और एक रीसेट का। पहले बाहर लीनियर लेआउट लगाया है और उसके अंदर फिर एक लीनियर लेआउट हॉरिजॉन्टल लगा के उसमें ये तीन बटन्स बना दिए। फिर आउटर वाले लीनियर लेआउट में नीचे एक क्रोनोमीटर बनाया है, ये क्रोनोमीटर है, ठीक है। ये इस तरह से ऐसे प्रिंट होता है। फिर इसका ये सारी प्रॉपर्टीज़ आपने पढ़ी हुई हैं, हाइट, विड्थ, ग्रेवर सेंटर में लेके गए हैं, इसको आईडी दी है, <clears throat> टेक्स्ट कलर चेंज किया है, टेक्स्ट साइज चेंज किया, थोड़ा सा बड़ा नज़र आ रहा है। और जावा में सिंपली क्या काम हुआ हुआ है, जैसे हम स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो क्रोनोमीटर स्टार्ट हो जाएगा। एक फंक्शन कॉल किया हुआ है बटन क्लिक का। जैसे हम स्टॉप पे क्लिक करेंगे तो क्रोनोमीटर स्टॉप हो जाएगा। जैसे हम रीसेट पे क्लिक करेंगे तो क्रोनोमीटर दोबारा ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएगा। तीनों में सेम ही फंक्शन कॉल किया गया। आप तीनों में अलग अलग फंक्शन कॉल करके नाम फ़र्क रख के भी काम कर सकते थे। हमने एक ही फंक्शन कॉल किया, बस हमने ख्याल ये रखना है कि पता करना है कि किस बटन ने इस फंक्शन को कॉल किया है, क्या स्टार्ट वाले बटन ने कॉल किया है, स्टॉप वाले ने या रीसेट वाले ने, तो उसी लिहाज से कोड लिखना है। इसमें देखें क्रोनोमीटर को हमने पिक किया, उसको फाइंड व्यू बाय आईडी से इनिशियलाइज कर लिया, क्रोनोमीटर का ऑब्जेक्ट बनाया, ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज कर लिया और नीचे देखें उस फंक्शन में जो हमने खुद बनाया है उसमें क्या लिखा है। अब अगर तो ये वाला बटन, स्टार्ट वाला बटन क्लिक करता है तो यानी फंक्शन को कॉल करता है तो यहाँ व्यू में स्टार्ट वाले बटन की आईडी आ जाएगी, तो हमें पता चल जाएगा कि स्टार्ट वाले बटन ने अच्छा कॉल किया है। हमने चेक किया कि अगर we one में जो आईडी आई है वो स्टार्ट बटन की आईडी है, ठीक है, तो क्रोनोमीटर को स्टार्ट कर दो, यानी बना बनाया इसका फंक्शन है क्रोन, क्रोनोमीटर का ऑब्जेक्ट लेके डॉट स्टार्ट। फिर हमने चेक किया कि अगर क्रोनोमीटर में स्टॉप वाले बटन की आईडी आई है तो क्रोनोमीटर को स्टॉप कर दो, ये खुद ही रुक जाएगा। फिर हमने देखा कि अगर क्रोनोमीटर में रीसेट बटन की आईडी आई है तो क्रोनोमीटर की बेस सेट करनी पड़ती है, यानी टाइम सिस्टम क्लॉक से टाइम पिक करके ना उसको इलैप्स कर देना पड़ता है ज़ीरो ज़ीरो। तो हमने क्या किया, Chronometer dot set base system clock से जो टाइम है ना इस टाइम पे, जो भी टाइम चल रहा है, उसको ज़ीरो ज़ीरो कर दो, ठीक है? इलैप्स कर दो, वो टाइम इलैप्स हो जाएगा। और री रीस्टार्ट का मतलब क्या होता है या रीसेट का मतलब क्या होता है कि दोबारा आप ज़ीरो ज़ीरो से चलना शुरू हो जाए। अगर तो आपने जस्ट ज़ीरो ज़ीरो करना था, आप बस इतना ही कोड लिखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि दोबारा से ये ज़ीरो से स्टार्ट भी हो जाए तो फिर हमने इसको क्या किया कि यहाँ पे भी स्टार्ट का ये लिख दिया कि ज़ीरो ज़ीरो करके दोबारा से ये स्टार्ट हो जाए। अब मैं इस कोड को ज़रा रन करके आपको क्रोनोमीटर चेक करा, क्रोनोमीटर कैसा नज़र आता है। ये नहीं, ये आपके पास क्रोनोमीटर है, ये इस तरह से रन होता है। जब हम इसे रीसेट करेंगे तो ये दोबारा ज़ीरो से वन, रीसेट करेंगे दोबारा, स्टॉप करेंगे तो ये स्टॉप हो जाएगा, रीसेट करेंगे दोबारा, ठीक है। That's called chronometer. ये एक स्टॉप वॉच की तरह काम करता है। इससे हम ये हम ये भी कह सकते हैं स्टॉप वॉच, के स्टॉप वॉच बना सकते हैं इससे हम। क्लियर है, समझ आई है क्रोनोमीटर की?
यस मैम आ गई।
नेक्स्ट है हमारे पास event listener. Event listener, event listeners क्या होते हैं? अभी तो हम फंक्शंस खुद से लिख, लिख रहे थे ना, बटन क्लिक। अब अब बटन क्लिक के अलावा भी यूजर इंटरेक्शन कर सकता है। हम स्क्रीन के ऊपर टच करें तब भी कोई काम होता है, हम कीबोर्ड से प्रेस करें तब भी कोई काम होता है। सिर्फ बटन क्लिक ही इवेंट तो नहीं है ना, और भी इवेंट्स हैं। तो उसके लिए फिर हम इवेंट listeners पढ़ते हैं। इवेंट listeners क्या करते हैं? इवेंट listeners यूजर की इंटरेक्शन कराते हैं एप्लीकेशन के साथ। लाइक like हमने बटन को क्लिक किया, स्क्रीन को टच किया, कीबोर्ड से कुछ एंटर किया और तीन बटन है, तीनों को प्रेस किया। हमेशा इवेंट listeners के अगेंस्ट बैकएंड पे क्यू बन रही होती है। क्यू आपको पता है first in first out. It's mean जो इवेंट आपने पहले परफॉर्म किया है वो इवेंट पहले ही एग्जीक्यूट होगा। जो इवेंट आपने सेकंड नंबर पे परफॉर्म किया वो सेकंड नंबर पे ही उसकी एग्जीक्यूशन होगी, ठीक है। ये इवेंट listeners हमारे कॉल बैक मेथड्स ही होते हैं, यानी कोई ट्रिगर यूज़र कोई प्रेस करता है चीज़, यूज़र इंटरफेस से क्लिक करता है तो बैकग्राउंड पे जो भी हमारा प्रोसेस चलता है उसके अगेंस्ट, यानी आपने बटन क्लिक किया, जो भी प्रोसेस चलेगा उसे हम बोलेंगे इवेंट लिसनर, ठीक है।
ये व्यू की क्लास के अंदर बनता है, इसलिए कि जो स्क्रीन को आपको पे आपको चीज़ें नज़र आ रही हैं that is your view, वो व्यू है ना आपके सारे जिनके, जिनके साथ आप इंटरेक्ट कर रहे हैं वो आपके व्यू हैं। बटन आपका व्यू है, एडिट टेक्स्ट के अंदर कुछ लिख रहे हैं आपका व्यू है, ठीक है। तो इवेंट लिसनर व्यू की क्लास के अंदर ही लगते हैं कॉल बैक मेथड्स के जब इस व्यू पे अगर आपने क्लिक किया है या इस व्यू के ऊपर अगर आपने टच किया है तो फिर इस व्यू के ऊपर एक इवेंट लिसनर कॉल हो जाएगा, ठीक है। वो हम इवेंट लिसनर्स की रजिस्ट्रेशन भी होती है, ठीक है। Event registration is the process by which event handler get registered with an event listener, ठीक है। At the handler is called when the event listener fires the event. जब भी, अ, आपने कोई भी इवेंट परफॉर्म करना है तो सबसे पहले उसकी रजिस्ट्रेशन होती है, फिर उसके अगेंस्ट इवेंट हैंडलर जो है वो कॉल होता है। इवेंट हैंडलर उस कोड को कहते हैं, अ, जो कि आप उस इवेंट के अगेंस्ट लिखते हैं, ठीक है। जो आपने पूरा एक मेथड लिखा है ना वो आपका कहलाता है हैंडलर, ये जो आपने पूरा एक मेथड लिखा होगा। ये भी आपको मैं एग्जांपल भी समझाती हूँ। इवेंट हैंडलर कौन-कौन से होते हैं, इवेंट लिसनर और इवेंट हैंडलर्स कौन-कौन से होते हैं। इवेंट हैंडलर है ऑन क्लिक, ठीक है, और इसके लिए ऑन क्लिक लिसनर बनाया गया है, यानी जब आप स्क्रीन के ऊपर क्लिक करते हैं तो इसको, अ, जो है ना ऑन क्लिक लिसनर कॉल होता है। जैसे ही आपने किसी चीज़ के ऊपर क्लिक किया तो ऑन क्लिक लिसनर, या आप बटन पे भी लगा सकते हैं, टेक्स्ट पे भी लगा सकते हैं, इमेज पे भी लगा सकते हैं, किसी बटन के ऊपर आपने क्लिक किया, किसी इमेज के ऊपर। इसी तरह on long click listener, on long click listener या ऑन लॉन्ग क्लिक हैंडलर कब काम करता है? जब आप किसी भी व्यू के ऊपर वन या वन सेकेंड से ज़्यादा प्रेस करके रखें, ठीक है। अगर आपने क्लिक किया और आप वन सेकेंड हो गए हैं तो फिर ऑन क्लिक नहीं बल्कि ऑन लॉन्ग क्लिक कॉल होगा। इसी तरह से ऑन फोकस चेंज, ये कब कॉल होता है? जब आपने ऑन फोकस का मतलब क्या होता है? जब आपने किसी चीज़ के ऊपर क्लिक किया वो ऑन फोकस है। जब आपने अपना क्लिक वहां से हटाया, यानी आपने किसी दूसरे व्यू के ऊपर चले गए हैं, तो उस पहले वाले व्यू के ऊपर से आपने फोकस चेंज कर लिया, तो that's called on focus change. On key जब कीबोर्ड से की प्रेस होती है, ऑन टच जब स्क्रीन को टच किया जाता है, ऑन मेन्यू आइटम क्लिक जब आप मेन्यू बार से कोई आइटम उठाते हैं, ए, ये मेन्यू जब आप यहाँ से कोई आइटम पिक करेंगे तो उस टाइम पे जो इवेंट लिसनर, अ, चलेगा वो आपका कौन सा चलेगा, ऑन मेन्यू आइटम क्लिक। और इन सब के लिए, अ, मतलब ओवरराइड एनोटेशंस मेथड्स क्या होते हैं जो पहले से लगे हुए होते हैं। अभी जब हमने एक्टिविटी का वो पूरा स्पैन बनाया था तो हर मेथड के साथ ओवरराइड लिखा हुआ था, ठीक है, यानी ये पहले से बने हुए हैं।
अब इवेंट लिसनर, जैसे देखें आपने ये बटन लगाया, ठीक है, बटन लगाया। पहले तो हम क्या करते थे, बटन के ऊपर ऑन क्लिक में यहाँ फंक्शन कॉल करते थे। अब जब हम इवेंट लिसनर लगाएंगे तो हम कैसे काम करेंगे, हम बटन को यहाँ पे पिक करेंगे। पहले हम ऐसे नहीं करते थे, हम क्या करते थे, बटन पे यहाँ पे फंक्शन कॉल कर लेते थे। अब हम फंक्शन नहीं कॉल करेंगे बल्कि इवेंट लिसनर लगाएंगे बटन के क्लिक पे। वो किस तरह से लगाएंगे, वो ऐसे कि बटन को हमने यहाँ पे बटन की क्लास बनाई, बटन का ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है, और बटन को हमने फाइंड व्यू बाय आईडी से इनिशियलाइज कर लिया। इनिशियलाइज करने के बाद देखें आप button dot set on click listener, यानी हम बटन के ऊपर ऑन क्लिक लिसनर लगा रहे हैं, यानी जैसे ही बटन के ऊपर क्लिक हो तो ये वाला कोड चलेगा। आ, किसी का माइक ऑन है वो डिस्टर्ब, माइक ऑफ कर दें प्लीज। खदीजा अपना माइक ऑफ करें। तो जैसे ही हमने बटन के ऊपर बी टी एन डॉट लिखेंगे ना, तो एस लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको दे देगा कि आपने कौन सा लिसनर लगाना है। वहाँ पे आपके सारे पास ऑप्शंस होंगी। हमने लगाया सेट ऑन क्लिक लिसनर। आप ये रजिस्ट्रेशन है क्योंकि ये व्यू की क्लास के साथ जो है वो इम्प्लीमेंट होता है, तो व्यू की क्लास के साथ इसकी रजिस्ट्रेशन होती है। That's called registration of set on click listener. हमने न्यू का कीवर्ड से व्यू की क्लास के अंदर इसकी रजिस्ट्रेशन की। जैसे ही हम रजिस्ट्रेशन करेंगे फौरन आपको ये मेथड बना के दे देगा। ये वैसा ही मेथड होता है जैसा कि हम पहले यहाँ पे बनाते थे। देखें ये आपका लिसनर है and that's called your handler. इधर देखा था ना, on click is your handler and this is your listener. और ये आपने लिसनर लगाया, इस लिसनर को का ये कहलाता है हैंडलर और ये कहलाती है रजिस्ट्रेशन। ये लिसनर है, ये उसकी रजिस्ट्रेशन है व्यू क्लास के साथ, ये उसका हैंडलर है। यानी ये कॉल होगा जब आप ये लिसनर, जब आप क्लिक करेंगे तो फौरन इसने लिसन किया कि क्लिक हुआ है और किस व्यू के ऊपर क्लिक हुआ है ये भी ठीक है, और काम क्या करना है वो इधर लिखा होगा सारा। ये पहले हम यहाँ लगाते थे, कुछ बच्चे ना यहाँ पे लगाते हैं बटन क्लिक का लिसनर, ठीक है, यानी पब्लिक वॉइड फंक्शन पहले खुद फंक्शन बना लेते, वो बनाने की जरूरत नहीं होगी फिर आपको। अब ये वो फंक्शन लग गया आपका, ठीक है, ये कॉल बैक मेथड, जैसे ही आप बटन पे क्लिक करेंगे तो ये हो जाएगा। और सारा हमने ऑन क्रिएट के अंदर ही लिखा है सारा काम, ठीक है, ऑन क्रिएट के बाहर नहीं लिखा हुआ, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट है हमारा ये इवेंट लिसनर हमारे अब चलते रहेंगे थ्रू आउट, हमने अब इवेंट लिसनर्स ही यूज़ किया करने हैं। जैसे यहाँ पे देखें Alert डायलॉग्स, Alert डायलॉग्स क्या होते हैं, जैसे मैं यहाँ पे चेंज करूँगी ना, ये मैं ये प्रेस करती हूँ तो ये जो आया ना मेरा स्क्रीन पे, that's called your alert dialog, alert dialog, ठीक। अब ये Alert डायलॉग अपनी एक्टिविटी में हम कैसे बना सकते हैं? Alert डायलॉग बनाने के लिए ये मैं इसको एक दफ़ा हटा देती हूँ, ये कोड बाद में समझाऊंगी। Alert डायलॉग, Alert डायलॉग बनाने के लिए आप देखें XML में सिर्फ मैंने एक बटन बनाया है, ठीक है। इस बटन के क्लिक पे डायलॉग आएगा, ठीक है, इस बटन के क्लिक पे। अब मैंने क्या किया है, यहाँ पे फंक्शन के थ्रू काम किया है, ठीक है। फंक्शन बनाया, डायलॉग डिस्प्ले, व्यू की क्लास पास की। अलर्ट बनाने के लिए अलर्ट जो है वो जावा की क्लास का फंक्शन है, ठीक है। Alert डायलॉग ये XML का नहीं है, ये जावा का फंक्शन है। तो इसके लिए जो क्लास काम करती है that is alert dialog dot builder, ये क्लास का नाम है। Alert dialog dot builder class का नाम है। अलर्ट हमने उसका नाम रखा इसके ऑब्जेक्ट का, न्यू के कीवर्ड से Alert डायलॉग डॉट बिल्डर, उसमें कॉन्टेक्स्ट पास किया एप्लीकेशन का, तो हमारे पास ये अलर्ट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बन गया। अब इस ऑब्जेक्ट की जो चीज़ें सेट करनी होती हैं वो ये, जैसे हमने इसका टाइटल, हमने इसका लोगो, हमने इसके ये मैसेज और इसके बटन्स ये सेट करने होते हैं, ठीक है। तो वही हम यहाँ पे सेट करते हैं। देखिए alert dot set title, title set किया, alert dot set message, message set किया, alert dot set icon, icon यहाँ पे आप अगर नहीं है तो ड्रॉएबल में रख लें आइकॉन अपना कोई वो। और फोर्थ चीज़ alert dot set cancelable false. Cancelable क्या होता है कि अगर मैं कहीं और क्लिक करती थी पहले तो ये आइकॉन यहाँ से गायब हो जाता है, ये अलर्ट चला जाता है। अब, अब ऐसा नहीं होगा, हमने कैंसलेबल फॉल कर दिया कि ये कैंसिल नहीं हो सकता, आपको लाजमी इस, इसके ऊपर से कोई बटन चूज करना है, ठीक है। फिर हम इसके बटन बनाएंगे, ये हमने इसके बटन्स बनाए हैं, हमने इसका एक ही बटन बनाया अभी, alert dot set positive button, ठीक है। इससे क्या होगा, इसका ये एक बटन सेट हो जाएगा। इस बटन का भी आपने अब नाम रखना है और इसका काम बताना है, यानी इसका नाम रखना है और इसका काम। हमने इसका नाम रखा ओके, और हमने क्या किया, हमने इसका काम क्या बताना है, न्यू डायलॉग इंटरफेस की class dot on click listener, यानी इसके ऊपर हमने ऑन क्लिक लिसनर अप्लाई किया और जैसे ही अप्लाई किया तो ये हमें फंक्शन बना के दे देगा कि आपने इस बटन क्लिक के ऊपर जो भी काम करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। अच्छा, फिर आपने यहाँ पे alert dot show, alert dot show, show से क्या होता है कि अब ये अलर्ट आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आना शुरू हो जाएगा। अब जैसे ही, जैसे ही आपने इसको चलाया तो आप देखेंगे कि अब अलर्ट वहाँ पे, अलर्ट मैसेज कहाँ कैसे डिस्प्ले होता है। ये रन हो जाए तो फिर हम स्टार्ट करें।
ये देखिए, ये हमारा वो स्टार्ट बटन डिस्प्ले में आ रहा है, जो कि यहाँ पे ये स्टार्ट बटन, ठीक है। अब जैसे ही हम स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, जैसे ही मैं स्टार्ट बटन पे क्लिक करती हूँ तो ये मेरा आ गया वो Alert. वार्निंग लिखा था हमने इसके मैसेज में, देखिए warning do you want to save, तो वही हमारा warning do you want to save, ये हमारा ओके का बटन। अब ओके के बटन पे हमने कुछ भी नहीं लिखा। अगर हम ओके के बटन पे वही लग, टोस्ट ही प्रिंट करते हैं ना, तो जैसे ही मैं ओके प्रेस करती यहाँ मुझे टोस्ट प्रिंट होता हुआ नजर आता, ठीक है। That's called your alert. अब Alert के थ्रू आप, Alert के थ्रू आप जो है ना वो एडिट टेक्स्ट मतलब यूज़र से नेम उसका ले सकते हैं, यूज़र से डेट से ले सकते हैं। मतलब इस ये जो आपको अभी आपका नज़र आया था इस तरह का, इसके ऊपर आप कोई व्यू भी लगा सकते हैं। वो कैसे लगाते हैं, उसके लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने एक रिसोर्स फाइल यानी एक लेआउट बनाना है, फिर वो लेआउट आपने उठा के इस Alert के ऊपर लगा देना है। नया लेआउट बनाने के लिए आपने यहाँ से न्यू पे जाना है, न्यू लेआउट रिसोर्स फाइल। जैसे मैंने यहाँ पे एडिट डायलॉग की नई एक रिसोर्स फाइल बनाई, ठीक है, नई एक्सएमएल फाइल, नया लेआउट बनाया। वो नई एक्सएमएल फाइल उसके अंदर मैंने सिर्फ और सिर्फ एडिट टेक्स्ट लगाया है, सिर्फ एडिट टेक्स्ट। वो मुझे नज़र आ रहा है कुछ इस तरह का, ठीक है। ये मेरी दो एक्टिविटीज़ हो गई है ना, दो रिसोर्स फाइल्स हो गई। एक्टिविटी मेरी एक ही है, एक्टिविटीज़ दो नहीं हुई, क्योंकि जावा में जाके देखें तो मेरी एक ही एक्टिविटी है, रिसोर्स फाइल्स मेरी दो हैं, लेआउट मेरे दो हैं, ठीक है। तो ये मेरी दो लेआउट हो गए। ये देखें, ये एडिट टेक्स्ट एक लगा हुआ है। अब मैं चाहती हूँ कि ये जो मेरा है ना व्यू, ये मेरा उस Alert के ऊपर आ जाए, ठीक है, उस Alert के ऊपर ये मेरा व्यू आ जाए। उसके लिए फिर हमने क्या किया, वो जो कोड मैंने यहाँ से कट किया था वही कोड है। इस तरह से व्यू डिस्प्ले करवाने के लिए हम यूज़ करते हैं लेआउट इन्फ्लेटर की क्लास जो हमारे, जो लेआउट जो हमारी रिसोर्स फ़ाइल होती है, वो किसी चीज़ के ऊपर डिस्प्ले करवानी है व्यू के ऊपर डिस्प्ले करवानी है तो लेआउट इन्फ्लेटर की क्लास यूज़ की जाती है। सबसे पहले हमने लेआउट इन्फ्लेटर क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया आईएनएफ के नाम से। फिर हमने व्यू की क्लास का ऑब्जेक्ट ये वी व्यू की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया और ये जो इन्फ्लेटर है हमारा डॉट इसका फ़ंक्शन है इन्फ्लेट इन्फ्लेट ये दो चीज़ें लेता है। एक तो कौन सा लेआउट उठाना है दैट वो लेआउट है रिसोर्स लेआउट और ये एडिट डायलॉग ये वाला लेआउट आपने पिक करना है और दूसरा क्या इस लेआउट को आप अपना रूट यानी आइकॉन पे क्लिक करें तो ये वाला लेआउट सामने आए तो हमने कहा नहीं नल। तो ये आइकॉन पे क्लिक होने से फ़ौरन ये वाला लेआउट स्क्रीन के ऊपर नज़र नहीं आना चाहिए। और Alert डॉट सेट व्यू यानी अलर्ट बॉक्स के ऊपर एक व्यू सेट कर दिया ये वाला, ठीक है, जिसमें हमारा ये वाला व्यू है। तो जैसे ही अब हम इसको रन करेंगे, अब आपको अपने जो है अलर्ट बॉक्स के ऊपर नज़र आएगा ये वाला लेआउट भी। ये देखिए, जैसे हमने स्टार्ट किया, अब ये देखिए do you want के नीचे लाइन लगी हुई है। अब हम इसमें अपना ये भी लिख सकते हैं, ये हमारा वो वाला व्यू यहाँ पे आ गया, ओके पे क्लिक, ठीक है। तो एडिट टेक्स्ट का टेक्स्ट उठा के हम यहाँ पे लिख सकते हैं welcome, इस तरह से। तो हम अपने व्यूज़ भी ऐड कर सकते हैं अलर्ट बॉक्स के ऊपर, ठीक है। इसके लिए दो रिसोर्स फाइल्स मैंने यूज, मैं एक दफ़ा फिर इस मेथड को रिपीट कर रही हूँ कि आपने सबसे पहले यहाँ पे जाके न्यू रिसोर्स फाइल लेनी है, उसके ऊपर आपने जो भी, चाहे आपने कैलेंडर लगाना है कैलेंडर लगा लें, वो कैलेंडर फिर आपको वहाँ अलर्ट बॉक्स के ऊपर नज़र आना शुरू हो जाएगा। आपने यहाँ पे व्यू सेट किया अपना, यानी लेआउट सेट किया, फिर यहाँ पे जाके अपने, देखिए मैंने मैसेज के नीचे आइकॉन के नीचे जो है ना वो व्यू ऐड किया है, तो वो मुझे आइकॉन के नीचे ही वहाँ पे लाइन नज़र आ रही थी। लेआउट इन्फ्लेटर की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया, उसका फंक्शन है इन्फ्लेट, वो दो चीज़ें लेता है आपसे, आपका लेआउट और दूसरा क्या उस लेआउट को आपने रूट रखना है नो, और आप उस अलर्ट, उस Alert Dialog के ऊपर वो वाला व्यू सेट कर देते हैं। तो इस तरह से आपका ये जो लेआउट है ये आपके अलर्ट बॉक्स के ऊपर नज़र आना शुरू हो जाएगा, ठीक है।